वान, आस्कस पीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लाश 12 इंगलीज का प्रोज का पाच्वा चेप्टर जो है इंडीगो जिसका हम मोश्ट इन्पोर्टेंट क्वेस्चन को आस्कस पीडियो में देखेंगे वो भी एंस्वर्स ही थम देखेंगे और वो भी हम केवल उनी प्र से इस्टार्ट करते हैं तो सबसे पहला हमारा अफ़ेक्टिव क्यंचन है आपको दिखाई दे रहा होगा कि पहला हमारा क्यंच है who is the author of indigo मतलब indigo के author कौन है मतलब लेखा कौन है तो इतना तो chapter आप जब पढ़े होंगे तो इसका कहानी सबसे पहली बात तुम्हें ये बता दूँ कि देखिए जब भी इस chapter का जो indigo chapter आप पढ़ रहे हैं इसका यदि आपको पूरा प्रस्न को समझना है जानना है ठीक है important question पढ़ रहे हैं उससे पहले इसकी कम से कम हिंदी में कहानी आप सुन लीजिए समझ जाएए कि इस chapter में हमें क्या बताया गया है तो आपको पता होगा कि जो indigo के लेखक कौन है वो कौन है लूइस फीचर है ठीक है तो इसको आपको याद रखना है लूइस फीचर जो है वो indigo के लेखक है तो आपका जो b answer है यह सही हो जाएगा ठीक है आते हैं दूसरे अपने प्रस्न पे दूसरा हमारा प्रस्न है यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि indigo is an expert from which book of the author मतलब यहाँ पे simple में कहा गया कि indigo is an expert from which book of the author मतलब तो जो indigo जो chapter है यह indigo chapter author ने किस book से लिया गया है मतलब simple में कहा जा रहा है पूछा जा रहा है कि जो indigo जो chapter है author ने किस book का यह answer है जो indigo chapter है तो men and politics है या life of Lenin है या the life of महत्मा गादी से लिया गया है या none of this तो देखें इंडिकू में महत्मा गादी के वारे में ही total बात हुआ है इसका मतलब क्या हुआ महत्मा गादी के जीवन से ये लिया गया है तो जो option आपका B होगा ये सही हो जाएगा समझ पा रहे हैं ये महत्मा गादी से लिया गया है तो option जो C होगा वो सही हो जाएगा आते हैं अपने तीसरे प्रस्ण पे तीसरा हमारा प्रस्ण है जो आपको दिखाई दे रहा होगा तीसरा हमारा प्रस्ण है कि what is the message conveyed in the lesson indigo मतलब indigo जो the indigo lesson है तो जो lesson है indigo ये क्या message दे रहा है ये जो chapter है इसको पढ़ने से हमें क्या message मिला तो यहाँ पर कह जाए speak loudly मतलब तेजी से बोलना तेज आवाज से बोलना ये हमें बताया जा रहा है ये non violence मतलब violence को कम करना ठीक है तो ये आपको बताया जा रहा है ये wise and cause is leadership can resolve any problem मतलब यहाँ पर कहा जा रहा है कि बुद्धिमान और कर्जिस मतलब होता है साहसी leader ठीक है can resolve any problem मतलब जो बुद्धिमान और जो साहसी जो नेता होता है ठीक है leadership मतलब जो leadership नेता होते हैं वो क्या कर सकते हैं वो any problem को resolve कर सकते हैं तो यही आपका इस chapter में message दिया गया है तो option जो c हो जाएगा यह सही हो जाएगा ठीक है तो यह आपको केवल इस chapter से आपको यह तीन जो हमने महत्तपूर्ण आपको हमने यह बताया है तो इन तीनों प्रसनों को objective जो प्रसन हमने बताया है इन तीनों को इन सभी का PDF notes हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा टेलीग्राम पे आप जाएगा और केवल सर्च कीजिएगा brother sir यह हमारे चैनल का नाम है अब जानते भी हैं तो इसको सर्च करेंगे टेलीग्राम पे हमारे चैनल आ जाएगा तो वहां से जाकर आप इनका notes ले सकते ह हैं ठीक है आते हैं अगले अपने long question पे तो पहला हमने question यहां पर लिख दिया है who was राजकुमार सुकला ठीक है तो राजकुमार सुकला कौन थे ठीक है यह क्या गया उसके बाद बताना है कि what was his specialty मतलग उनकी विसेश्थाएं क्या थी राजकुमार राजकुमार जो सुकला है इनका यह कौन थे और इनकी क्या भी सेश्थाएं थे यह आपको बताना है ठीक है तो हमने आसान सब्दों में यहां पे लिखा हुगा है ध्यान से आपको समझना है हमने लिखा है राजकुमार सुकला वाज शेयर क्रॉपर आफ चंपारन इन बिहार मतलब जो राजकुम का मतलब आप समझ रहना तो यही का जा रहा है कि राजकुमार सुकला बिहार में चंपारन के बटाहिदार थे मतलब जो चंपारन था उसके बटाहिदार का मतलब होता है कि बटाहिदार का मतलब की मान लेते हैं कोई आप सुने भी होंगे अकर गाउं से बिलों करते हैं तो खेतोत होता है, तो उसका बटहिया लिया जाता है, इस प्रकार आपसे कहा जाता है, तो इसका मतलब मान लेते हैं, यह चमपारन है, ठीके, एक समझ देए, तो यह चमपारन को चलाने वाला कोई एक वेक्ति था, वो है राजकुमार सुकला, ठीके, परन्तु राजकुमार जो तो शुकला है वो इससे जो भी इनको profit होता है तो ऐसा नहीं है कि यह पूरा लेते हैं राजकुमार सुकला जो है वो 50% जिसका है उसको देते हैं ठीक है तो उसी को बटाहिदार कहा जाता है तो वही कहा गया कि राजकुमार सुकला वाजाए सेर क्रॉपर आफ चंपारन इन बिहार मतलब चंपारन जहां पहे बिहार में तो बिहार में चंपारन के क्या थे बटाहिदार थे जो राजकुमार सुकला है समझ गया होंगे इतनी बात इसलिए सिंपल से आपको बताया गया है कि राजकुमार सुकला वाजा सेर क्रॉपर बटाहिदार थें ठीके उसके बाद हम लिखा है his specialty ठीके इस पेसिलिटी वास डेट मतलब उनकी विशेष्था थी कि he was illiterature मतलब होता है कि वह पढ़े लिखे नहीं थे इनकी विशेष्था थी कि वह पढ़े लिखे नहीं थे बट लेकिन result of his decision मतलब उनकी decision मतलब उनका जो क्या था निर्ने था ठीक है उनका निर्ने प्रतिक जो निर्ने था वो ड्रिन था result मतलब होता है द्रिन मतलब वो जो भी निर्ने लेते थे उसको पूरा करते थे ठीक है तो यह हो गया आपका answer answer question तो यही पुछाता ना कि राजकुमार शुकला कौन थे तो आमने बता दिया वो बटहिदार थे उनकी विशेष्थाएं क्या थी कि वो अनपड थे और अपन से इसको समझना होगा बहुत ही important question है ठीक है देखिए थोड़ा सा बड़ा answer होगा पर समझ जाए सबसे पहले हमने लिखा है कि what did Gandhi do for the overall development in चमपारण मतलब गाधी जी ने चमपारण के development चमपारण के जो क्या होता है ओबाराल मतलब होता है चमपारण के संपूर्ण विकास के लिए क्या किया अब इसी को आपको answer देना है हमने यहाँ पर question लिखा answer हमने आसान सब्दों में लिखा हुआ है ध्यान से समझेंगे समझ में आ जाएगा हमने लिखा है in order to educate the people of चमपारण गाधी जी mad and appeal the teacher यहाँ तक आपको सबसे पहले समझे कहा जा रहा है कि in order to educate the people of चमपारण मतलब चमपारण के लोगों को सिच्छित करने के लिए गाधी जी mad on appeal गाधी जी जो है वो क्या कर रहे हैं अपील कर रहे हैं कि जो चमपारण के जो people हैं लोग हैं वो क्या हो educate हो जाये मतलब सिच्छित होने के लिए छीक हैं उनको सिच्छित करने के लिए उसके बाद इन्होंने य सबसे पहला क्या की था जंबारण को development करने के लिए विकास करने के लिए तो सबसे पहली बात क्यों गाओं के लोगों को सिच्छित करने के लिए सबसे पहली उसके बाद यहां से लिखा गया कि primary school where also opened in six village to teach children मतलों यहां पर कहा जा रहा है primary school को मतलब बच्चों के पढ़ाई के लिए प्राथमिक विद्याले को open किया गया कितने च्छे गाओं में ठीक है और तो गाओं में था ही पर च्छे गाओं में भी क्या किया गया primary school को open किया गया ठीक है तो इतना आपने समझ लिया उसके बाद एन in order to अब थोड़ा से समझेगा फिर से कहा जा रहा है कि in order to improvement of miserable health condition गाधी जी got a doctor अब यहां तक थोड़ा समझ जाए कहां यह जा रहा है कि end और in order to improvement and miserable health condition गाधी जी got a doctor मतलब गाधी जी ने simple में समझ जाए गाधी जी ने एक doctor रखा हुआ था ठीक है miserable health condition मतलब miserable मतलब होता है कि जो क्या कर सकते है serious condition हम समझते है ना तो वही है miserable क्या है कश्ड़ाई ठीक है miserable मतलब कश्ड़ाई health condition किसी का हो जाता है मतलब समझे कि कोई भीमार हो जाता है उसके लिए गाधी जी ने एक doctor को वहाँ पर रखा हुआ ठीक है तो यह उन्होंने किया था थस मतलब होता है इसलिए गाधी जी made many efforts for the overall development of champaran ठीक है इसी प्रकार गाधी जी ने क्या किया था जो क्या थे many efforts किया था बहुत ही प्रियास किये थे overall ठीक है संपूर्ण डफलप्मेंट अव चंपारन मतलब संपूर्ण विकास के लिए many effort किया था गाधी जी ने ठीक है इस प्रकार ही तो दिखी हमने simple है मैं लिखा हुगा है आशा करते हैं आप समझ के होंगे सबसे पहली बात हमने लिखा कि in order to educate the people of चंपारन गाधी made appeal to the teacher मतलब गाधी जी ने क्या किया था appeal किया था teacherों से जो क्या थे चंपारन के जो लोग थे उनको सिच्छित करने के लिए उसके बाद गाधी जी ने primary school where also open in 6th village to teach children मतलब क्या कहा गया कि जो बच्चों को सिच्छित करने के लिए 6 गाउं में प्राथमिक विद्यालेओं को open किया गया ठीक है उसके बाद in order to improvement and miserable health condition गाधी got a doctor गाधी जी ने एक doctor रखे हुए थे किसी के serious मान लेते हैं किसी का health condition अच्छा नहीं है उसके लिए किसी का बिमार हो गया तो उसके लिए ठीक है इसी तरह ठीक है गाधी made many efforts गाधी जी ने इसी तरह और भी बहुत चारे effort किये थे for the overall development in champaran champaran के लोगों को चंparan के विकास के लिए इन्होंने ऐसा किया था ठीक है तो इतना आपको answer में लिख देना है आशा करते हैं आप समझ के होंगे आते हैं अगले अपने प्रस्न पे तो ये बहुत ही question है इसको भी आप समझ जाईए देखिए यहाँ पर हमने लिखा हुआ है simple सा question है ठीक है आपको दिखाई दे रहा है what had happened ठीक है कहा गया what had happened in December 1916 in Lucknow मतलब simple से कहा गया कि जो कहा जा रहा है कि what had happened ठीक है क्या हुआ था in December December 1916 को Lucknow में in Lucknow मतलब Lucknow में December 1916 2016 में 2016 इस भी को क्या हुआ था ठीक है आपको बताना है देखिए हमने simple में लिखा हुआ है आसाम सब्दों में आपको समझ में आ जाएगा हमने लिखा है कि गाधी जी went to Lucknow in December 1916 मतलब गाधी जी गय हुए थे कहाँ पे लखनवर में 28 दिन तो December 1916 में गाधी जी लखनव गय हुए थे ठीक है To attend the annual convention of the Indian National Congress Party मतलब किसके लिए गय थे गाधी जी जो गय हुए थे गाधी जी लखनवर में December 1916 को गय हुए थे To attend attend करने के लिए annual convention annual convention का मतलब होता है वार्षिक अधिनी वेशन तो वो वार्षिक जो Indian National Congress Party है मतलब भारतिय राष्टिय कांग्रेस पार्टी है उसके वार्षिक अधिनी वेशन पर attend करने के लिए गाधी जी कहाँ पे गय हुए थे लखनव में गय हुए थे December 1916 को ठीके उसके बाद यहां से फिर्षिक लिखना है कि राजकुमार सुकला had come to the Congress session मतलब राजकुमार जो सुकला है वो had come to the Congress party मतलब जो राजकुमार सुकला है वो भी Congress जो क्या है सेशन है उसमें आई हुए थे कम हुए थे मतलब आई हुए थे ठीकें, की वा हुए थे To complain about the injustice of the landlord system in Bihar मतलब किसले आई हुए थे तो सीकायत To complain about सीकायत के लिए आई हुए थे injustice मतलब जो अन्याय के लिए सीकायत के लिए आया हुए थे Land Lord system in Bihar मतलब क्या होता थे बिहार में जो भूमी को घड़पने वाला गाधी जी से ठीक है एंड टू टेक गाधी जी टू चंपारन और गाधी जी को चंपारन ले जाने के लिए आये थे तो आशा करते हैं आप समस रहोंगे तो हमने सिंपोल में बता दिया गाधी जी क्यों गए हुए थे मतलब जो दिसंबर 1916 को लखनव में क्या हुए था तो लखनव गए हुए थे किसके लिए तो जो annual convention है stripes किया था वार्शिक अधिनिवेशन बी उस उस कॉंग्रेस सेशन में आई हुए थे ठीक है और कंप्लेन एबाउट इंजस्टिट अफ लेंड लेंड लॉस सिस्टम इन बिहार ठीक है और वो शिकायत के लिए भी आई हुए थे कि जो बिहार में क्या होता है भूमी जो क्या भूमी को हरप लिया जाता है उसके अन्याय क के लिए वो कंप्लेंड करने के लिए हुए थे ठीक है और अर उनको घांधी जी को टेक मतलगती जी को ले जाने के लिए उए थे ठीक नैयुंपारण में तो यह हुए आपका सभी इंपोर्टेंट हमने जो क्यों संधा यह हैं इस चैपटर से क्केस्ट को बताएं इसे मया आगया होगा देखे मैं यही कहूंगा कि सबसे पहली बात कि इन सभी का आपको निश्चिन्त रहना है इन केवल इस चैप्टर से आपको इन तीनों परशनों को तियार कर लेना है तिन हमने आते हैं चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजएगा क्योंकि आगे भी ऐसे ही कॉंटेंट आपके लिए प्रोवाइट कराते रहेंगे इनका सभी का पीडियो नोट्स हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा टेलीग्राम पर आप जाईए और सर्च क प्रोवाइज तो उसका डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दिया है उस पर क्लिक करेंगे तो आपको चैप्टर वेज सभी वीडियो मिल जाएंगे तो वहाँ से पढ़ाई कर सकते हैं तो चली दोस्तों आज के लिए मिलते एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए धन् नएवाद